नमस्कार स्वागत आपका हमारी खास कारिकरम हमारा उत्राखन में मैं हूँ आपके साथ भावनत्रपाथी मुलेटिन की शुरुवात करेंगे बड़ी खबर के साथ आपको बता दे विधान सबा सत्र का तीसरा दिन है आज और सदन की कारवाई जारी है C.M. खुशकर धामी ने कारवाई में मौझूद हैं UCC पर सदन में बहस जारी इस वक्त की बड़ी खबर आपको बदा दें C.M. खुशकर धामी सदन की कारवाई में मौझूद हैं UCC पर सदन में बहस चल रही है ये आज चर्चा का तीसरा दिन है इस वक्त की बड़ी खबर देहरादूल विधानसवा सत्रका आज तीसरा दिन जहां सदन की कारवाई जारी है CM धामी सदन की कारवाई में इस वक्त मौझूद है UCC पर सदन में बहस जारी है सदन की कारवाई जारी है सदन में UCC पर चर्चा हो रही है सदन की कारवाई में मौझूद है सत्र का तीसरा दिन है आज और आज भी UCC पर चर्चा की जा रही है कारवाई में पुशकर धामी मौझूद है कि विधान सब्बा सथ्र का आज तीसरा दिन जारी है कि देहरदू से आपको यह तस्वीर हैं जहां विधान सब्बा सथ्र का आज तीसरा दिन है उत्राखन विधान सभा के विशेश सत्र के तीसरे दिन की कारिवाई शुरू हो गई है सदन में UCC के विधायक को पारित करनने के साथ ही उत्राखन राज आंदोलन कारियों के आरक्षन के संशोधिर विधायक को भी सरकार सदन में पारित कराएगी वही क्याबिनेट मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत में UCC की जम कर सराहना की है उनका कहना है कि UCC ध्वनी मत से पारित होने के बाद देश के लिए नजीर साबित होगा देखा आपने देखा होगा कि कल काफी बाते मैंने सबर में गुली और यहां तक मैंने कहा है कि वही गोवाब प्रदीश में 157 बस पहले उसी से आया था उससे भी ज्यादा ससक उसी से हमने अपने राजी में बनाया है और कल लगभग 25 बिजायकों ने इसके चर्चा की है आज भी दिन भर चर्चा होने जा रही है और जैसे धुने मत से पास हो जाएगा यह पूरे देश के लेकर नजीर बनने जाए उपने का पृतिपक्ष भूवन कापडी ने धामी सरकार के यू सी सी विधेग पर सवाल खड़े कि हैं उनका कहना है कि सरकार दौरा सदन में पेश किये गए यू सी सी विधेग में सिर्फ कट कॉपी पेस्ट किया गया है नया इसमें कुछ भी नहीं है कि सरकार सिर्फ यू सी सी के सहारे महौल बनाने की कोशिश कर रही है देखिए यू सी सी कट कॉपी पेस्ट है यू सी सी भाजपा का कट कॉपी पेस्ट है जितने उसमें नियम है वह पहले से हमारी सविधान में बाल विवा की बात करने है जो 1928 से है 1978 में उसमें 18 साल और 21 साल का आ गया 2006 से 2005 से महलाओं को अपनी पिताजी की पैतिक संगपत्ति में अधिकार है मेरी जैसेशन 2005 से चल रहा है बैस यह हां छे मेंने को मेरी जैसेशन कराना भूल गया कोई अनिभी किताब में कोई गरीब जानकरी के अबाव में तो उसे पत्ची जार रुपे जरुआना जरूर देना पड़ेगा अरे हम तो कह रहे हैं यह सब है पहले से सवीधान में यह तो सब सवीधान में है पहले जाओर बाकी क्या कह रहे है यह आउसमा भी आपको दिखाई देगा इस वक्ती बड़ी खबर जहां कॉंग्रेस नेता के घर इडी ने चापे मारी की है हरक सिंग रावत के घर पर सर्च ऑपरेशन चलाये जा रहा है आपको बता देए पूर्व क्याबिनेट मंत्री है हरक सिंग रावत 16 जगों पर इडी की चापे मारी चल रहे है हरक सिंग रावत 16 जगों पर इडी की चापे मारी चल रहे है इस वक्ती बड़ी खबर जहां इडी की चापे मारी चल रही है हरक सिंग रावत की घर सर्च ऑपरेशन चल रहे है इस वक्ती बड़ी खबर जहां इडी ने 16 जगा चापे मारी की है इसी दोरान कॉंग्रेस नेता हरक सिंग रावत की घर इडी का सर्च ऑपरेशन चल रहे है हरक सिंग रावत की घर सर्च ऑपरेशन चल रहे है इस वक्ती की बड़ी खबर जहां कॉंग्रेस नेता की घर इडी ने चापे मारी की है हरक सिंग रावत की घर सर्च ऑपरेशन चल रहे है आपको बता दे हरक सिंग रावत पूर्व क्याबिनेट मंत्री है इडी की छापे मारी चल रही है इसी द्रान कॉंग्रेस के नेता हरक सिंग रावत की घर भी सर्च उपरेशन चल रहा है इडी की औरे सुला जघोष पर छापे मारी कर रही है कि पुल्धाल के लिए बस इतना ही लोटेंगे ब्रेक के बाद व्रिद्धी इवं रोजगार परक नेश्वल्क प्रशिक्षन युद्ध में घायल सैनिकों और परिजनों को एक मुष्ट दी जा रही है दो लाख रुपए की साहता विभिन्न युद्धों और आंतरिक सुरक्षाव सीमांत जड़पों में शहीद सैनिकों के आशृतों को उत्तराखंड शहीद कोश्ट से दी जा रही है एक मुष्ट दस लाख रुपए की धनराशी उत्तराखंड बन गया है वीर सैनिकों को सबसे अधिक अनुदान देने वाला राज्य है सरकार से मिले सम्मान और सुविधाओं से लेकर सैनिक हैं बेहत खुश उत्तराखंड सरकार अपने रण बाकुरों की याद में उत्तराखंड में पाचवे धाम के रूप में बनाने जा रही है सैनिधाम सैनिधाम निर्मान के लिए शहीदों के आंगन से लाई गई मिट्टी को सैनिधाम में बनने वाली अमर जवान जोती की नीव में रखा गया है देव भूमी के साथ ही वीर भूमी भी है उत्तराखंड सैनिकों का सम्मान है देश का सम्मान ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत है आपका रुख करेंगे खबरों के ओर उत्तराखंड विधान सभा के विशेज सत्रिकी कारवाई हंगामे के चलते सगित की गई सदन की दूसरे दिन मुखी मंतरी पुषकर सिंग धामी ने विधान सभा में यू सी सी का बिल पेश किया इस दौरान विपक्ष की तरफ से जम कर हंगामा देखने को मिला वहीं संसिदिये कारी मंत्री प्रेम चंद अगरवाल ने मुखी मंत्री पुषकर सिंग धामी का अभार वेक्ट करते हुए कहा कि बुधवार को सरकार विधान सभा में UCC को पारित कराएगी इसके साथ ही देश जो अब तुष्टी करण की राजुनीती से संतुष्टी करण की तरफ बढ़ रहा है बता दे कि संसिदिये कारी मंत्री प्रेम चंद अगरवाल ने UCC के लागू होने के बाद कहा कि महिलाओं पर बढ़ते अत्यचार खत्म होंगे UCC लागू होने के बाद सभी नागरिक एक कानून के दाइरे में आएंगे वहीं क्याबनेंट मंत्री सत्पार महराज ने भी UCC के लिए मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी का अभार ज़ताया है Cbudے के अधियाजिक बढ़री के नाथ की भूमी में इस दे भूमी से एक बड़ा महत उत्याहुचिप सदुन में हो रही है और रही सभी सदुर्द बड़े जोश खरूष के साथ बड़े उत्सा के साथ इस पनिस्पिट कर रहे हैं ये महला मान में लग्ष लेकर के ये बिल ज्रूबशों होगा ताके महलाओं का संवान मिले महलाओं स्वेड़न आपैसी सब्सक्राइब माल लिज्टान उसलिएसके साथ माल विवान जो रहे होगा अवेट सब्सक्राइब गौरावशाली है कि इस सदन ने जो आज इस बिल पर अपनी बात तमाम मानिय सदस्राइब द्वारा रखी गई और सभी लोग आज मैसूस कर रहे हैं कि जो गारावशाली छण इस जिस जगाम खड़े हैं यह भवन भी शाक्षी बन रहा है उस पल का यह एत्यासिक शण हमारे लिए है और पूरे देश के अंदर उत्राखंड पहला राज्य है जहां यूशिसी लागू करने का पहल आने मुख्यमिंत्री धामी साहब नहीं यहाँ पर किया है उत्राखंड विधानसभा के विशेश सत्र का आज तीसरा दिन है सदन के हंगामेदार शुरुवात की असर है नेता प्रतिपक शिश्पाल आरे ने विधानसभा में पत्रकारों से बाचीत में कहा कि सरकार को UCC का विधैक परवर समिती को सौपना चाहिए कि इसे परवर समीती के सौपना चाहिए हमने मांग की है इसे की एक बार फिर इस पर विश्द दूप से इसमें जो परवर समीती है इसमें एक बार फिर गहन अध्यन कर आप इसकी रिपोर्ट आने के बाद कदर में प्रसुत करें पर इसकर आए कि इसे पर आपके पूर मंत्रिया रेट पड़ी है हरक्षिंगरा आप इसमें जान पर इसमें जान पर इसमें जान पर इसमें और खाद समगरी दिये जाने के साथ ही गन्ने का समर्थन मूले बढ़ाया जाए वही मुखिमंती पुषकर सिंग धामी ने विधायक की मांगों का परिक्षन कर वार्ता करने का अश्वासन दिया जुसके बाद उन्होंने कहा कि अगर जल्द सरकार ने किसानों की मांगे प पूर्ष ने आंदोलन किया इसके साथ उन्होंने कहा कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं हुई तो वो आंदोलन करेंगे जिसको लेकर मुखिमंती धामी ने कहा कि जल्द ही उनकी समस्याओं का समधान किया जहरादून में गन्ने का समर्थन मूले बढ़ाया जाने की मांग के साथ आंदोलन किया उमेश कुमार ने किसानों की मांगों को लेकर धरना दिया किसानों के तमाम जो मुद्दे हैं जैसे की गन्ने का समर्थन मूले बढ़ाया जाना ऐसे तमाम मुद्दों को लेकर उमेश कुमार ने धरना दिया उसके बाद सीम धामी ने उन्हें पहुँचे जहां उन्होंने चिकित्सा प्रबंद समिती की बैठक ली इस दोरान उन्होंने दो करोड़ नबे लाख रुपए के पास हुए बजट पर व्रिस्ति चर्चा करते हुए चिकित्सकों को आवश्यक दिशा निर्देश दिये काशिपुर व्लॉक सभागार में बैठक आयुजन किया गया डियम उदैराथ सिंग काशिपुर के लडी भट उपजिला चुकत साले पहुँचे जहां उन्होंने बहतर स्वास्ति सुविधाओं के लिए समिती दौरा विभ्यन प्रस्ताओं पर अनुमो धन दिया इस दौरा अन दियम ने कहा कि प्रबंधन समिती के बैठक में अस्पिताल में आने वाले मरीजों को मिलने वाली सुविधाओं और अस्पिताल के छोटे बड़े खर्चों का अवलोकन किया जाता है और यह बैसक्त करने का है तो इसमें हास्पितल की जो जड होती है यह प्यार के पैसा कलेक्ट होता है उसी से हास्पितल की बहिनी जड हुरता है तो इसमें तमाम तरह की मरीजियों के सुधाओं के लिए उनके परियनों के लिए बैठने की जोफ़ा हो या बेट सीट वगरा चेंट करने की बात हो या और भी ठोटी मुटी जो भी समस्याएं होती हैं मजबूर की समस्या, लेवर की समस्या तो वो सारे प्रस्ताव रखे जाते हैं और आज बजट की भी बैठक्ती को बजट पास हुआ है दो करोड़ नब्य लाग के खरी उससे पुरा साल 6 महें साल भर के लिए हास्पितर उसमें जो ही चीजे होंगी अस्थामी अस्तर पर उनी से उनका संचालन होगा उसी की बैठक्ती कोई आईसी नई बैठक्त नहीं है यह निक होती है सबी जादा मिलगा है काश्पितर होस्ति वक्त चलाए छोटी से ब्रेक का जल्द हाजिर होंगे ब्रेक के बाद प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के मार्ग दैशन और मुख्य मंत्री श्री पुष्का सिंग धामी के नित्रित्व में उत्तराखन सरकार सबका साथ सबका विकास के मूल मंत्र पर आगे बढ़ रही है डबल इंजन सरकार द्वारा प्रदेश को प्रत्यक शेत्र में समर्त बनाने की दिशा में कई समावेशी विकास योजनाय संचालित की जा रही है प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने अपने कुमाव प्रहमंट के दौरान प्रदेश वासियों को लगभग 4200 करोड रुपे की विभिन्य विकास परियोजनाओं की सौगात दी है जिससे सरकार द्वारसंचाले तृशी, शिक्षा, चिकित्सा, परिवहन, पेजल, वखेल, आधी, शेत्रों को कती मिलेगी जिनका प्रत्यक्ष लाप राज्य के निवासियों को प्राप्त होगा प्रदान मंत्री श्री नरिंद्र मोधी जी के आधी कैलाश, पारवती कुंट और जागेश्वधाम के दर्शन से उत्तराखंड में तीर्थाटन और परियटन दोनों को नया आयाम तो मिला ही है साथी मुख्यमंत्री श्री पुषकर सिंग धामी सरकार की महत्वा कांगशी मानस खंड मंदिर माला परियोजना को नय संबल मिला है इससे कूरे राज्य में रोजगार के नवीन अफसर स्रिजित होंगे और स्थानिय निवासियों की आए में बढ़ोत्री होगी डबल इंजन सरकार ने लिया है प्रन उत्तराखन को विक्सित राज्य बनाएंगे हम वैद रूप से विक्रहे चाइनीज मांज़े को लेकर एक्शन लिया गया आपको बता दे कि इस कारवाई में एक कुंटल से अधिक चाइनीज मांज़ा जब्त किया गया है चाइनीज मांज़े को लेकर एक्शन में पुलिस दिखाई दे रही है इस कारवाई में एक कुंटल से ज़्यादा चाइनीज मांज़ा जब्त किया गया है तो चाइनीज मांज़े को लेकर ये कारवाई पुलिस ने किया है जहां एक कुंटल मांज़ा पुलिस ने जब्त किया है चाइनीज मांज़ा जिसके कारण कई सड़क दुर्गचनाई हुई लोग काफी परिशान रहे इसके बाद SSP ने बताया कि उन्होंने फेस्बुक के जरिये इस बात का संग्यान लिया और कारवाई की गए जिसमें एक कुंटल से अधिक चाइनीज मांज़ा बरामत किया ग अगर के काशिपुर में स्वास्त विभाग की निरक्षक समिती ने अवैद रूप से संचालित डेंटल क्लीनिक पर ओचक छापे मारी की इसके बाद टीम ने डेंटल क्लीनिक को सील कर दिया दरसल काशिपुर के जस्पुर खुर्द में संचालित सानिब डेंटल क्लीनिक क की सीम पोटल पर शुकायट मिली थी जिसके बाद स्वास्त विभाग की निरक्ष्ण समिती ने संग्यान लिया सीमो ने डॉक्टर मनोज कुमार श्रमा ने बताया कि जिला स्वास्त अधिकारी के नेतर तुमें छापे मारी के बाद बिना रिजिस्ट्रेशन और डॉक्टर के डिगरी के बगार चल रहे डेंटल फीनिक को सील कर दिया गया क्लीनिक जस्पूर खुर्द में सानिब डेंटल फीनिक नाम से स्वार रामपूर निवासी दानिश ने खोला था लगाता है इसके लिए कि लाब जो इस वेंटल को सिटाय को तकार तो तो यह कर दो है जो आज हमारे जो आरेक्शन किया गया और येक्शन को मान पाएगे हैं कि जो व्यक्ति यहां में मोजूद है ना तो उसके पास प्र टिगरी है और ना ही इसका क्लीनिका रिश्टेशन जो इसको जन स्वास्त के लिए ताकि जन स्वास्त की हानी ना होगा गया और चर्चरा करने के लिए समय मांगा गया जिस पर सदन ने विपक्ष को दो घंटे का समय दिया इस बात पर नाराज़गी जताते हुए भगवान पूर उधायक ममता राकेश ने कहा कि यूसीसी का ड्राफ्ट लगवग साथ सो पन्नों का है जिसके लिए दो घंटे बहुत ही कम समय है विपक्ष को यूसीसी बिल का का अध्यान करने के लिए जादर समय दिया जाना चाहिए लगवग साथ सो पेज़ का ये ड्राफ्ट है ये बिल है क्या दो घंटे में पड़ पाएंगे इसके दोशों का भी पता चलते हैं ताकि इसका निवार्ण किया रहे है वक्त चला है छोटे से ब्रेक का जल्द हाजिर होंगे ब्रेक के बाद प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के मार्क दैशन और मुख्य मंत्री श्री पुष्कर सिंग धामी के अतक प्रयासों से देव भूमी उत्राखंड में रेल कनेक्टिविटी के शेत्र में अभूत पूर्व कारे हो रहा है जिसके परिनाम स्वरू प्रदेश में पर्यटन, उद्योग और अन्य व्यापारिक गतिविधियों में तीवर गती से विकास होगा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी ने धेरदून से दिल्ली तक चलने वाली बंदे भारत एक्सप्रेस का उद्खाटन किया साथी उत्रखन की सभी रेल नेटवर्कों का विद्योती करण का कार्य सो प्रतिशत पूरा हो गया है प्रधेश में रेल नेटवर्क को मजबूत करने के लिए लगभग 16,000 करोड की लागत वाली रिशिकेश कर्ण प्रयाग रेल परियोजना पर भी तेजी से काम चल रहा है अमरित भारत रेल वी स्टेशन योजना से हर्रावाला रेल वी स्टेशन का 30 करोड रुपे प्रूड की रेल वी स्टेशन का 29 करोड रुपे और लालकुआ रेल वी स्टेशन का 30 करोड रुपे से काया कल्प किया जा रहा है कुमाओ के पहाड़ी इलाकों को जोडने वाली तनकपुर बागेश्वर रेल लाइन का निर्मान कारे चल्द शुरू होगा टोईवाला से कंगोत्री यमनोत्री रेल लाइन के सर्वे पर भी सहमती दी जा चुकी है रेलवे ने बजट 2023 में उत्तराखंड को 5,004 करोड रुपे की सौगाद दी है इसमें हरिद्वार और देरदून रेलवे स्टेशनों को विश्व स्तरिय सुविधाओं से लेस करते हुए इनके प्लेटफॉर्म के उपर रूफ टॉप का निर्मान किया जाएगा मजबूत रेल नेट्वर्ग बन रहा है प्रगती और आधुनिक्ता का प्रमान डवल इंजन सरकार कर रही है सशक्त उत्तराखंड का निर्मान ब्रेक के बाद आपका बहुत-बहुत स्वागत है आगे बढ़ेंगे खबरोखियोर यूसीसी ग्रास को लेकर उत्राखंड कैबनेट वंत्री सत्पाल महराज का बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि ये पल सभी को गौरवानवित करने वाला पल है ये बिल महिला सशक्ती करन को बढ़ावा देने वाला बिल साबित होगा और इससे बाल विवाव पर रोक लगेगी सत्पाल महराज ने कहा कि यूसीसी कई देशों में भी लागू है भारत में भी इसके शुरुवाद उत्राखंड से प्रारम हो रही है सिस्पाल महराज ने कहा कि UCC उत्राखन के विकास में मील का पत्थर साबित होगा बड़े उत्सा के साथ इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं ये महिला शक्तिकरन को लक्ष लेकर के ये बिल जो है पास होगा ताके महिलाओं का सम्मान मिले महिलाओं को शक्ति मिले इसके साथ साथ बाल विभाज जो है वो नहीं होगा अवेदमाना जाएगा इसके साथ साथ बहुत से इसके अंदर नियम है जिन से मैं समस्ता हूं की एक आचार संगिता पूरे हमारे देश में लागू होगी और इससे यही यूशी सी जो है साथी अरब में, टर्की में, इंडोनेशिया में, नेपाल में, फ्रांस में, अजर्बाजान में, जॉमनी में, जपान में, केरेडा में भी लागू है तो अन्य देशों के अंदर भी ये UCC लागू है तो निश्चत रूप में हमारे उत्राखन से इसका प्रारंब हो रहा है मैं धामी जी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनोंने ये इनिश्यटिव लिया और ये निश्चत रूप में उत्राखन के विकास में बहुत एक मायमील का पत्तर थाबित होगा फिलहाल के लिए बस अतना ही जल्द हाजर होंगे नई अपडेट के साथ नमस्कार